भारत विश्वस्तर्य चनौती में भागिदार बन रहा है। मैं विशेश रूप से नीमज के अध्युकिक विकास को गती देने के लिए पीम गती शक्ति के तहट जल्दी एक उच्छस्तर्य टीम नीमज भीजूगा जिसे नीमज के अध्युकिक विकास को नए आयाम यहां की हवाई पट्टी का भी विस्तार करेंगे और सेर्विक प्लांट लगाने की भी यहां पर संभावना है। यह बात किंद्रिय वानी जी और उध्योग मंत्री पियुश गोयल ने नीमज के मंगलम रिसॉर्ट में प्रबुद्धुजन सम्मिलन को संबोधित करते हु कॉंग्रिस के प्रदेश नितरत्व को आड़े हाथो लेती हुँ उन्हों ने कहा कि भ्रष्टचार के कारण कॉंग्रिस के निताओं के पास चार्टर्ड प्लैन हैं हिमाचल में नीजी होटल है कॉंग्रिस के समय यूचनाओं के नाम पर भ्रष्टचार की रास्ते निकल जाते थे कोईला कॉमन वेल्थ और टेलिकॉम घुटाली का भी उलेख किया मंत्री गोयल ने कहा कि पिये मोरी के मानदार सरकार ने ववस्था को पारदर्शी बनाया आज भारत विश्व की पांचवी अर्थ ववस्था बना कर उतरा है सरकार की सोच और काम करने का धंग बतल है इस दोरान उन्होंने मंत्री सकलेचा और सांसत सुधिर गुप्ता की प्रिशंसा करते हुए कहा कि क्षेत्र के जन प्रतिनीधी लगतार विकास की गाथा लिख रहे हैं सकलेचा द्वारत जावद धानसभा क्षेत्र में चलाई जा रही 9000 विध्यार्थियों के आर्टि प्योज गुएल ने चुनागे माहौल को देखते हुए अपील की कि विकास की गति को निरबाद धंग से जारी डखने और इमानदार शासन दवस्था के लिए जनता की जिम्मेदारी है कि इस डबल इंजन सरकार को अपना समर्थन और सहयोग देते रहें सांसद सुधिर ग कास परिश्यत चैंबर्स ओफ कॉमर्ज और केट संसद वारा किया गया सम्मिलन में दिलिप सिंग परिहार माधव मारू स्वाधी चोपड़ा रमेश चंद्र मौर्य मंचासीन रहे कामणानाथ इसको बड़े-बड़े मंत्ली रहे का बिख कि इसको द्यार में आया कि हमानी मातने बेटों की तिक भेशिती होती है कि शौथाले कहीं होने की कारब कामा कभी किसी को त्यारा है कि चार क्रोड ऐसे परिवारते जिनके पाद स्रयंद का पक्का कर रही है। आने वाले दिनों में भारत्य जन्ता पार्डी किये फूर्ण मौमत वाली सरकार फिर एक बार लाच में आए, फिर एक बार केंट्र में आए। 15 अगस 2022 को पांच प्रण मोदी जी ने देश के समख्ष रखे हमें 2047 तक एक विक्सिज भारत हम सब के सयूर्ट प्रयासों से भारत को विक्सिज बनाने के लिए निकल पड़े। काफूस कहां कहां बनता है, कौठन, कहां किसान कौठन मनाते हैं पूरा एक मैप पे आपको देश कर देश करेंगा। मुझे पता नहीं, ओपियम का मैप है कि अभी वो जाके मैं जेक करूंगा। और यह आप तो छुपा के रखते हो कि बागी देश वालों को जादा पता रहा चले। कौठनेश के मेताओं के पास कई सारे रिमान, कई सारे बड़ी-बड़ी जागीर हिमाचव कदेश में हुड़या है। यह सब चीजों का कभी पता लगाएं तो पता रहें कि आखिया लिखनेगा, कि वो 85 रुपाई कहा जाते थे। शेट्र को निमज शेट्र में एक पूरे शेट्र को कैसे तेरी गंदी से रिकास की भरण के साथ दोड़ा जाएं क्या कम्यालें, इक या कि सीजन ऊर होने से यहां के शेट्र में बड़े अध़ी अधीर होसके इसके मैं पूच्च सेयरी ठीन या भेजूंगा। मुझे बड़ा आनन्द आया देखके के नीमच के तीनों आमदार विधायक भारतिय जनता पार्टी के मंटसौर के शुदीर जी के शेते के आठ के आठ विधायक भारजबा से चुनके जीते और मुझे विश्वास है कि नीमच में जो विखास जो प्रगिती कट 18 वर्चों में शिवराज जी के नित्रतों में मद्द प्रदेश की सरकार ने और कट 9.5 वर्चों में केंद्र से प्रदान मंतिर नरेंदर मोदी जी के काम से और अब तो हमारे दोनों मन्य सांसद हमारे मंत्री दोनों विधायक सब ने जिस प्रतिवद्दा के साथ नीमच की सेवा किये मुझे पूरा विश्वास है कि पुने एक बार यहां पे आठ के आठ विधायक मंत्सोर में वाज़ाओ नारेंदर ने जिस प्रतिवद्दा करता होगा कि यहां पे उद्योग आए सिमेंट की इंडस्टी हो मुझे लगता है अपार संभावनाएं यहां संसाधन भी है और जैसा मैंने गोस्ता की कि मेरी एक पूरी टीम आके इस पूरे एरिया का सवरक्षन के स्टडी करेगी और इसमें से क्या-क्या मैक्सिमाइज कर सकते हैं नहीं विकास के उत्योग के पूटेंशल को उसको हम आगे करें यही तो भाजबा की ताकत है यहां पे कोई एक बार एक पद पे बैठ गया तो उनकी कोई पारिवारिक संपत्ति नहीं बनती है यह कोई गांधी परिवार के तरह नहीं है कि पर दादा से दादा से लड़का से पोता पता नहीं आगे क्या होगा सर इंडिया करता है और कारे करता के भूमिका में जो जिम्मेदारी जिसको जब दी जाती है हम बड़े आनन्द से प्रतिपत्ता के साथ चलता किसी आगे सवागत है उतो ऊपिये का एक नया रूप है नया नाम दिया गये आप नाब बदलने से कोई उनके कारणा में बदलते नहीं एक वश्टाचारी गटबननता और वश्टाचार के लावा उन्होंने देश को कुझा हमारे हर चुनाओं में हमारा चेहरा कमल होता है और कमल हम सब के लिए पूझनिये कमल लेके हम जनता के बीच जाते हैं हर एक व्यक्ति के जीवन में उलास उमंग उनकी जो जो आकांचा है उसको पूरा करना और एक उज्वल भविश्य के लिए सेवा करने के काम से करीबों का कल्यान हो सुशाशन हो देश में उस प्रतिबता के साथ जनता के बीच जाएंगे और शेक चिली के सपनें देखने से कोई उनको रूप ने निमच अब्दुलाली रानी के साथ अपवन राव शिंदे के रिपार्ट